हेलो भाइयों, स्वागत है आपका अपने चैनल FANTASY DOORDARSHAN में। चलिए बात करते हैं GRD vs BGR का मैच है। ए टू जेड रिकॉर्ड की बात करूंगा। रिसेंट जो इनका मैच हुआ है उसका परफॉर्मेंस क्या है और लास्ट ईयर इनका परफॉर्मेंस क्या रहा था और अभी जो पांच मैच खेले हैं इनका क्या परफॉर्मेंस रहा है इसमें और इनका प्लेयर्स का स्टैट्स क्या है। ए टू जेड हर एक प्लेयर का बात करेंगे। कोस्ट कौन मोस्ट विकेट्स लेता है इस पिच पर, कौन ज़्यादा रन्स मारते हैं दोनों टीम्स की तरफ से, क्या लाइनअप रहने वाली है, क्या playing11 रहने वाला है, भाई सब चीज़ कवर कर रहे हैं अपन लोग। तो वीडियो में लगातार बने रहेगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये वीडियो आप देख लोगे तो मैं दावा करता हूँ आपको कोई दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैंने इस, इस वीडियो में सब कुछ कवर कर दिया आपके लिए। तो वीडियो में लगातार आपको खाली बने रहना है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर के हुए इस वीडियो को। तो पहले बात, जो नए हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइज, क्योंकि इतना सारा यार आप लोग के लिए लिखते हैं, इतना सारा आप लोग के लिए डिटेल्स खोजते हैं भाई, ये सब अपने को बहुत टाइम लगता है इसको करने में। तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है, एक सब्सक्राइब करने से अपने को मोटिवेशन मिलता है। तो अपन क्या है रेगुलर वीडियो डालते रहेंगे अगर आप अपने को लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे और बेल आइकन को प्रेस करोगे तो प्लीज़ ये करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए अब बात करते हैं मैच की। तो GRD vs BGR का मैच रहने वाला है, बहुत ही खास रहने वाला है। जो ग्रैंड लीग स्मॉल लीग खेलते हो भाई उन लोग तैयार रहना, आज रेडी रहना। हाई इन्वेस्टमेंट के लिए बेस्ट मैच रहने वाला है, अच्छा खासा विन होगा, मैं गारंटी लेता हूँ इसका। ओवरऑल बॉलिंग पिच है और सूटेड करता है स्पिनर्स को, सूट करता है यहाँ पर। लास्ट रिकॉर्ड रिसेंट फॉर्म की बात करूँ जीआरडी का, तो अभी तीन मैच ही हार कर और एक मैच जीत कर खाली, फिर एक मैच हारते हुए आ रही है। यहाँ पर आपके पास रिकॉर्ड है, यहाँ पर GRD vs DV, फिर GRD vs FCS, फिर GRD vs FCS, फिर GRD vs LSH। अब ये चार पांच मैच में, फिर नीचे GRD vs DB का भी मैच है। अब ये पांचों मैच में भाई इन्होंने क्या परफॉर्मेंस किया, तो इसमें हार गई, इसमें भी हार गई भाई, इसमें भी हार गई, फिर इसमें जीती है भाई डेफिनेटली, फिर इसमें भी हार गई। मतलब तीन मैच हार कर एक मैच जीत कर फिर एक मैच लास्ट वाला जो है उसको भी हार कर आ रही है। तो कुछ इस प्रकार का इनका परफॉर्मेंस आप देख सकते हो। डीबी के साथ मैच हुआ भाई, नौ विकेट में डीबी ने जीआरडी को बीट कर दिया। एफसीएस के साथ जब मैच हुआ तो एफसीएस ने भी जीआरडी को बीट कर दिया उनतालीस रन से। फिर फोर्थ मैच, थर्ड मैच भी एफसीएस के साथ हुआ तो एफसीएस ने यहाँ भी आठ रन से हरा दिया। फिर जीआरडी का एलएसएच के साथ हुआ तो पैंतीस रन से हरा दिया। फिर यहाँ पर डीवी का साथ मैच हुआ जीआरडी का तो पैंतीस रन से हार गए। जीआरडी ने यहाँ बीट कर दिया था एलएसएच को, माफ़ करिएगा। यहाँ पर जीआरडी डेफिनेटली जीती थी और यहाँ पर हार चुकी है। तो कुछ इस प्रकार से है। बीजीआर का रिसेंट फॉर्म बता दूँ तो एक मैच जी हार कर, फिर एक मैच जीत कर, फिर तीन मैच हार कर आ रही है भाई। जस्ट उसका अपोजिट कर दी ये, मतलब अगर उसके टीम को अपोजिट कर दूँ, मतलब उसका रिसेंट फॉर्म को अपोजिट कर दूँ तो इसका रिसेंट फॉर्म निकल के आ जाता है। कुछ इस प्रकार का इनका है भाई। इनका बताऊं तो फर्स्ट मैच इन्होंने S B V versus S P V के साथ, S P V versus B G R का मैच हुआ तो यहाँ पर B G R, B G R हार गया सत्ताईस रन से, एस पी वी ने बीट कर दिया बीजीआर को। फिर सेकंड जो मैच हुआ भाई एफसीएस के साथ वापस, तो यहाँ एफसीएस ने फिर से बीट कर दिया बीजीआर को दस विकेट से। फिर थर्ड मैच हुआ डीवी वर्सेस बीजीआर का, चौ-, चौवन विकेट से, चौवन रन से माफ़ करिएगा हरा दिया यहाँ पर डीवी ने बीजीआर को। फिर फोर्थ मैच हुआ भाई BGR vs GRD, GRD यहाँ बीजीआर को फाइनली बीट कर दिया नौ विकेट से।
भाई कुछ इस प्रकार का इनका परफॉर्मेंस देखने को मिला है। रिसेंट फॉर्म का प्रूफ दिखा दिया मैं आपको। अब इनका एस टू एस रिकॉर्ड बता दूं, टोटल छः मैच हुआ है भाई दोनों के बीच, दो मैच जीआरडी जीती है, चार मैच बीजीआर जीत चुकी है। रिसेंट फॉर्म की बात करूँ तो रिसेंट फॉर्म इनका क्या रहा है आप यहाँ पर देख सकते हो। पहला मैच GRD वर्सेस बीजीआर के हुआ तो यहाँ पर जीआरडी ने बीट कर दिया बीजीआर को नौ विकेट से। सेकंड जो मैच हुआ भाई जीआरडी वर्सेस बीजीआर का, तो यहाँ पर बीजीआर ने बीट कर दिया जीआरडी को इक्कीस रन से। थर्ड जो मैच हुआ GRD वर्सेस बीजीआर के साथ, तो यहाँ जीआरडी ने बीट कर दिया बीजीआर को नौ विकेट से। फोर्थ जो मैच हुआ भाई GRD वर्सेस बीजीआर के साथ, तो यहाँ पर जीआरडी ने बीट कर दिया बीजीआर को सात विकेट से। मतलब जीआरडी तीन तीन बार जीत चुकी है और बीजीआर दो बार जीती है, एक मैच ये और एक मैच ऊपर में जीती थी, तीन बार जीआरडी जीत चुकी बाकी। तो कुछ इस प्रकार का है। ओवरऑल इनका एनालिसिस के बाद मुझे पता चला भाई जीआरडी का बैलेंस टीम रहने वाला है और बीजीआर के अटैकिंग बॉलर्स हैं। मतलब बीजीआर के बॉलर्स को आपको टीम में ट्राई करना ही करना है, क्योंकि जीआरडी के तो बॉलिंग और बैटिंग ऑर्डर दोनों का बराबर ही रहा है जीआरडी, लेकिन बीजीआर का आपको देखने को मिलेगा अटैकिंग बॉलर्स। अब यहाँ बैटिंग फर्स्ट अगर करते हैं तो अगर टॉस जीतते हैं तो यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट जीआरडी 36% चांस है, पहले बैटिंग करेगा, बीजीआर का 35% चांस है। और यहाँ बैटिंग सेकंड का चांस जीआरडी का अगर करता है तो जीतेगा, तो यहाँ पर तेईस परसेंट चांस है, बीजीआर का फिफ्टी परसेंट है। मतलब सेकंड इनिंग में जीआरडी का चांस बिल्कुल नहीं रहता है जीतने का, तो ये बात ध्यान रखिएगा। बीजीआर का फर्स्ट इनिंग हो सेकंड इनिंग हो, दोनों में आराम से जीत सकता है। प्रोबेबल इलेवन कुछ इस प्रकार का रहेगा, आप देख सकते हो यहाँ पर। आपको फाइनल अपडेट टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें अपन आधी अपडेट देते हैं, फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे ही मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं टॉप पिक्स कौन कौन से रहने वाले हैं। टॉप पिक्स बताओ भाई जीडी के तरफ से, तो आपके पहले टॉप पिक्स है एस ए हुपर आपके लिए 148 रन का स्कोर किया आठ इनिंग्स में भाई, इनका एवरेज 21.14 के आसपास रहा है और इन्होंने चार विकेट लिया है, पूरा इकोनॉमी इनका 5.93 है। तो आपके लिए डिफरेंशियल पिक एक नंबर के बन सकते हैं ऊपर। एस ब्राउने की बात करूँ भाई, हाईएस्ट रनर स्कोरर इनको जाना गया है इस टूर्नामेंट में, क्योंकि आठ इनिंग्स में एक रन दिया है, चौबीस दशमलव तैंतीस का एवरेज है इनका। तो एस ब्राउन आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है यहाँ पर मैं शो कर दिया। टॉप पिक्स बताऊं भाई, टॉप पिक्स कौन कौन से रहने वाले। यू थॉमस हैं 117 आठ इनिंग्स में, आठ मैचेस में 117 रन भाई, चौदह दशमलव बासठ का स्ट्राइक रेट इनका एक सौ इक्कीस दशमलव सतासी का है, आठ चौका मारे हैं, आठ छक्का मार चुके हैं। तो यू थॉमस को ड्रॉप करना मतलब रिस्क लेना भाई। जी एल एस एल आपका जो भी अपोनेंट टीम होगा यू थॉमस को ज़रूर से ज़रूर अपने टीम में ट्राई करेगा। के विलियम्स की बात करूँ भाई, सात मैच में छः विकेट ले चुके हैं, 8.5 का इकोनॉमी रेट है। स्कोर स्कोर बताऊँ 60 रन है टोटल इनका इस पूरे टूर्नामेंट में। स्ट्राइक रेट बताऊँ एक सौ पाँच दशमलव छब्बीस का है। अच्छे खासे आपके लिए dream11 fantasy team के लिए अच्छे खासे बेस्ट ऑप्शन बन सकते हैं, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन मैंने यहाँ पर दे दिया है। इसके बेस पर आपको क्या करूँगा, मैं एक टीम प्रोवाइड कर दूंगा बिना कैप्टन वाइस कैप्टन का, तो जो इसमें से आपको ठीक लगे उसको आप कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कीजिएगा। मैं यहाँ पर इनका रिकॉर्ड बता दूँ तो फर्स्ट मैच का रिकॉर्ड है भाई जी, आपको इधर से रिकॉर्ड बताऊँ, पहले आसिफ ऊपर आ जाते हैं। आठ मैच में आठ इनिंग्स में एक, एक सौ इक्यावन रन प्लस बावन इनका हाईएस्ट स्कोर है, स्ट्राइक रेट एक सौ अंठावन दशमलव पंचानवे का है, एवरेज इनका इक्कीस दशमलव संतावन का है। मतलब आपके लिए ए ऊपर कितने इंपॉर्टेंट है, एक मिनट में आपको जूम करके दिखाऊंगा। भाई देख सकते हो यहाँ पर ए ऊपर आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है। एस ब्राउने भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। भाई सेकंड नंबर पे आ जाते हैं एस ब्राउने। यहाँ पर आठ मैच में इनका आठ इनिंग्स में एक सौ छियालीस रन है, हाईएस्ट रन इनका, हाईएस्ट स्कोर इनका 53 है, एक सौ बारह दशमलव इकतीस का स्ट्राइक रेट है। के नेड आ जाते हैं थर्ड नंबर पे, आठ मैच में इन्होंने आठ इनिंग्स में 94 रन स्कोर किया भाई, 33 इनका हाईएस्ट रेट है। के इब्राहिम की बात करूँ, आठ मैच में छः इनिंग्स में इन्होंने 78 स्कोर किया है, हाईएस्ट स्कोर इनका 42 रहा है, स्ट्राइक रेट इनका एक सौ उनसठ दशमलव अठारह देखने को मिला है। कि आर रिचार्ड्स की बात करूँ, आठ मैच में छः इनिंग्स में सैंतालीस रन स्कोर किया भाई, हाईएस्ट स्कोर इनका ट्वेंटी है। टी हैरी की बात करूँ, चार मैच में दो इनिंग्स में पैंतीस रन, उनतीस हाईएस्ट रन है इनका। जे विलियम्स की बात करूँ भाई, चार मैच में चार इनिंग्स में इक्कीस रन प्लस पंद्रह इनका हाईएस्ट रन है और चौरासी इनका स्ट्राइक रेट है। जे बर्नम की बात करूँ, सात मैच में चार इनिंग्स में इन्होंने बारह रन स्कोर किया है और सिक्स इनका हाईएस्ट स्कोर है। जे एडवर्ड की बात करूँ, एक मैच में एक इनिंग्स में इन्होंने दस रन स्कोर किया है और दस इनका हाईएस्ट रन है। यही आर ब्राउनी की बात करूँ भाई, आठ मैच में एक इनिंग्स में इन्होंने छः रन और हाईएस्ट रन इनका छः ही रहा है। तो कुछ इस प्रकार का है भाई, आप देख सकते हो। मोस्ट विकेट्स की बात करूँ अब, क्योंकि यहाँ से आपका मतलब खेल ही ख़त्म हो जाता है। यहाँ पर से इधर के लोगों को देखना ही नहीं है आपको, बिल्कुल भी नहीं देखना भाई, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आपको टॉप फोर के साथ जाना है, ठीक है। टॉप फोर या फाइव को लेना है आपको, ठीक है। उससे ज़्यादा नीचे बिल्कुल नहीं जाना, क्योंकि उससे नीचे आपको बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा, उनका स्कोर्स देखने को मिलेगा, तो आप बिल्कुल अपनी टीम में ट्राई नहीं करेंगे। मैं इसलिए यहाँ पर क्लियर कर दे रहा हूँ। बाकी आपको टीम बनाते समय एक एडवाइस दूंगा, तो वीडियो में बने रहिएगा। मोस्ट विकेट्स की बात कर ली जाए भाई, मोस्ट विकेट्स क्या क्या कौन कौन ले रहे हैं, तो ए ऊपर है फर्स्ट नंबर पे, आठ मैच में भाई आठ इनिंग्स में सोलह ओवर किए हैं, चार विकेट ले चुके हैं, economy five point four ninety four का है, मतलब ज़्यादा रन स्कोर करके नहीं दे रहे हैं सामने वाले बैटर को। आर ब्राउन की बात करूँ, आठ मैच में आठ इनिंग्स में भाई बारह दशमलव दो का स्ट्राइक रेट है, चार विकेट ले चुके हैं। डी बर्नम की बात करूँ, सात मैच में पाँच इनिंग्स में छः का स्ट्राइक रेट है और चार विकेट ले चुके हैं भाई। के इब्राहिम भी कुछ उसी प्रकार के हैं और के डेजले की भी आठ मैच में आठ इनिंग्स में भाई यहाँ पर दस स्ट्राइक रेट है इनका और तीन विकेट ले चुके हैं। फिर बी ब्राउनी की बात करूँ तीन विकेट, are Richards की बात करूँ दो विकेट। बाकी इन लोग को बॉलिंग अभी अच्छे से मिला नहीं है एस ब्राउनी और के नेट को, मे भी अगर ट्राई करते तो बॉलिंग विकेट इनको अभी हाथ नहीं लगा इनके, बाकी बॉलिंग वगैरह तो मिला है आठ मैच में भाई, एक एक इनिंग मतलब इनको दो ओवर कभी एक ओवर ऐसा मिल गया है। अब चलिए बात करते हैं नेक्स्ट टीम की। अब यहाँ पर पहले नंबर पे आ जाते हैं भाई डब्ल्यू आर पर। डब्ल्यू आर पर आठ मैच में आठ इनिंग्स में एक सौ अठारह हाईएस्ट स्कोर इनका थर्टी थ्री रहा है। और फिर सेकंड नंबर पे आ जाते हैं यू थॉमस, आठ मैच में आठ इनिंग्स में एक सौ सत्रह, छब्बीस छब्बीस इनका हाईएस्ट स्कोर रहा है और चौदह दशमलव बासठ का एवरेज रहा है इनका। जे वेल्डर की बात करूँ भाई जे वॉल्टर की बात करूँ, आठ मैच में आठ इनिंग्स में पचहत्तर रन स्कोर किया, हाईएस्ट इनका छत्तीस रहा है। के विलियम्स की बात करूँ, सात मैच में सात इनिंग्स में साठ स्कोर किया है, तेईस इनका हाईएस्ट स्कोर है। डी डेलपेचे उतना अच्छा खासा रन देखने को नहीं मिला, पच्चीस रन है। आ, आ, आर लेविस का बात करूँ भाई इक्कीस है। डब्ल्यू सैमुअल की बात करूँ उन्नीस है इनका आ, रन वगैरह। और बाकी इन लोग को तो बैटिंग मिला ही नहीं है, तो इधर आपको इससे नीचे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। आपको देखना है तो आप देख सकते हो, मैंने सबका यहाँ स्कोर डिनोट किया है। यदि इनमें से कोई प्लेयर आता है न्यू खेलने के लिए तो आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे। सबका यहाँ पर फाइनल आपको स्कोर्स स्कोर कार्ड देखने को मिल जाएगा, पूरे टूर्नामेंट में इनका क्या रिकॉर्ड रहा है। मोस्ट विकेट्स की बात करूँ तो छः विकेट ले गए हैं के विलियम्स। डी डलपेची की बात करूँ छः विकेट ले गए हैं। डब्ल्यू सैमुअल की बात करूँ पाँच विकेट ले गए हैं। जेट प्रोविडेंस की बात करूँ भाई पाँच विकेट ले चुके हैं। के विलियम्स की बात करूँ तीन विकेट, डी कॉटले की बात करूँ एक विकेट। बाकी इधर आपको लास्ट में जो ए डब्ल्यू जे आर करके आ जाते हैं, I W J R के, इनको बिल्कुल ट्राई नहीं करना अपनी टीम में। चार मैच में भाई एक इनिंग्स एक ही ओवर मिलता है इनको खेलने के लिए, प्लस जीरो विकेट ले गए हैं। इकोनॉमी इनका नौ करा है, बहुत ज़्यादा, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। चलिए बात करते हैं हमारा फाइनल टीम क्या रहने वाला है। अब भाई यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा dream11 का फाइनल टीम क्या रहने वाला है। यहाँ पर मैं कुछ टॉप प्लेयर्स को रखा हूँ, अपने टीम में ट्राई किया हूँ, इनको आप ड्रॉप कर देना, इनकी जगह आप किसी और को ट्राई कर लेना। आपके लिए जो बेस्ट ऑप्शन हो, रिकॉर्ड मैंने आपको सा, आपके सामने है, रिकॉर्ड वीडियो में बता दिया है मैंने। यदि स्किप करके आए हो तो वापस देख लेना, वरना आपको कुछ समझ में नहीं वाला है। इनको ड्रॉप कर देना भाई, इनको बिल्कुल ट्राई मत कीजिएगा। कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन आपको मैंने वीडियो में ही बता दिया है, तो उसके बेस पे भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन जा सकते हो। बाकी टीम का बेस आप खुद ही देख सकते हो, इनका एक रिकॉर्ड मिला लेना, मैं वीडियो में आप स्क्रीनशॉट ले लेना, एक काम करना वापस उसको जाना, प्ले करना, फिर स्क्रीनशॉट ले लेना उसका क्या है, आपको उससे नॉलेज रहेगा हर प्लेयर का, क्योंकि ए टू जेड प्लेयर का नॉलेज मैंने उसमें दे दिया है, तो आपको क्या नॉलेज रहेगा तो आप न्यू प्लेयर्स को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। तो इसलिए बोल रहा हूँ टॉप के फोर के साथ जाना, बाकी उससे नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है। और बॉलर्स में सबसे टॉप में जो बॉलिंग करने आते हैं वो डेथ में आते हैं और जो मिडल ऑर्डर में आते हैं। बाकी जो उधर लास्ट में आता है भाई एक आध ओवर करने आता है, तो उससे बीच में आपको फ़र्क पड़ने वाला बिल्कुल भी नहीं है, ये बात का ध्यान रखिएगा। ठीक है गाइस, मिलते हैं फिर अपने नेक्स्ट वीडियो में नए एनालिसिस के साथ।